Hello everyone, BSc final year के पिछले वीडियो तक हमने Ecological succession के अंतर्गत लिथोसियर यानी शैल क्रमक के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो में हम उससे आगे का भाग पढ़ेंगे। तो पहले वीडियो में हमने लिथोसियर या जीरोसियर के बारे में पढ़ा था। इसमें हम बात करते हैं हाइड्रोसियर या जल क्रमक के बारे में। Seres of biotic communities that develop in a newly formed pond और लेक इज कॉल्ड hydrosere. तो जो अनुक्रमकीय अवस्थाएँ आती है किसी बायोटिक कम्युनिटी या जैविक समुदाय के अंदर, जो बनता है किसी नए बने हुए पॉन्ड यानी तालाब या झील के अंदर, उसे हम हाइड्रोसियर कहते हैं। It starts as soon as the muddy water becomes clear. और ये जो अनुक्रमण है ये शुरू होता है जल्द ही, जैसे ही वहाँ पर मडी वाटर जो होता है या मिट्टी युक्त जो जल होता है वो जैसे ही क्लियर हो जाता है या स्वच्छ हो जाता है, उसके बाद में यह हाइड्रोसियर शुरू होता है। The various successional और seral stages of hydrosere are. तो विभिन्न प्रकार के इनमें अनुक्रमिक की अवस्थाएँ या इनकी क्रमकीय अवस्थाएँ जो होती है जल क्रमक में, वो निम्न प्रकार होती है। तो सबसे पहली अवस्था आती है, इसे कहते हैं प्लैंकटॉन स्टेज या प्लवक अवस्था। फाइटोप्लैंक्टन्स यानी पादप प्लवक जैसे डाइएटम, फ्लैजिलेट्स और नील हरित शैवाल और ग्रीन एल्गी या हरी algae are the pioneers in freshly formed water body. तो जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं पादप प्लवक, ये पुरोगामी होते हैं, यानी सबसे पहले आने वाली स्पीसीज यही होते हैं किसी एक नए बने हुए जल स्रोत के अंदर। इस प्रकार के फाइटोप्लैंक्टन सबसे पहले आते हैं। They are most immediately followed by zooplanktons that feed on phytoplanktons. तो जैसे ही फाइटोप्लैंक्टन्स बनते हैं उसके बाद में जस्ट बाद में ही उनके प्राणी प्लवक या जू प्लैंक्टन्स वहाँ पर आते हैं जो फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। यानी जू प्लैंक्टन्स जो होते हैं वो फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर ही अपना पोषण प्राप्त करते हैं। दूसरी अवस्था आती है, इसे सबमर्ज्ड स्टेज या निमग्न अवस्था कहते हैं, जल निमग्न अवस्था, यानी ऐसे पेड़ आते हैं जो कि जल में पूर्णतया डूबे हुए रहते हैं। The bottom lined by soft mud having organic matter is favourable for growth of submerged plants like hydrilla and najas. तो जो इसका तालाब का बॉटम लाइन होता है, यानी जो तली जो होती है वो कोमल मृदा के द्वारा या मिट्टी के द्वारा जो है वो आश्रित होता है और उसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर जो होता है या कार्बनिक पदार्थ जो होता है वो फेवरेबल होता है ग्रोथ के लिए। और ये ग्रोथ जो है वो सबमर्ज्ड प्लांट होते हैं, यानी जल निमग्न पादप जैसे हाइड्रिला और नाजाज। तो इस प्रकार के पादप जो है उनके लिए ये ऑर्गेनिक रिच जो मैटर होता है, मृदा होती है, ये इनके लिए फेवरेबल होती है। They are rooted in the mud and form dense growth. तो इनकी जो जड़ें होती है वो इस मड या कीचड़ के अंदर धंसी होती है जो इसकी तली के अंदर होती है, और ये अत्यधिक घनिष्ठ जो है वृद्धि करते हैं। As a result sand and silt get deposited around the plants. और इनके परिणाम स्वरूप मृदा तथा सिल्ट या जिसे गाद कहते हैं, इसका डिपोजिशन या इनका जो जमाव है ये हो जाता है इनके प्लांट्स के चारों ओर। The bottom level therefore rises slowly. तो जो इनका तल होता है, जो इसके पॉन्ड के नीचे का तल होता है, ये मृदा के धीरे धीरे निर्माण और उसके डिपोजिशन के कारण उसका जो तल होता है वो धीरे धीरे ऊपर की ओर उठता है। The older plants and buried parts of other plants form humus on their death and decay. तो जो पुराने पादप होते हैं और मिट्टी के नीचे दबे हुए उनके जो पार्ट्स होते हैं और जो कि उसके किसी दूसरे पादपों के भी होते हैं, इनके द्वारा ह्यूमस का निर्माण होता है। जब ये पादप मृत हो जाते हैं और इनका जो अपघटन शुरू होता है, उनके कारण मिट्टी के नीचे दबे हुए होने के कारण वहाँ पर ह्यूमस का निर्माण होता है। थर्ड स्टेज आती है इसमें फ्लोटिंग स्टेज या इसे प्लावी अवस्था कहते हैं। इन द शैलोवर रीजन्स यानी उथले हुए क्षेत्र में, यानी जहाँ पर तली जो है बहुत ही ऊँची होती है, यानी जल तल के जस्ट पास में ही होता है, तो ऐसे क्षेत्रों में plants appear with tuberous rhizomatous and creeping stems. तो वहाँ पर ऐसे प्लांट्स आते हैं जिनके ट्यूबरस राइजोमेटस और रेंगने वाले तने होते हैं and leaves floating on the surface of water. और इन पेड़ों, इन जो प्लांट्स होते हैं इनकी जो पत्तियां होती है ये जल की सतह के ऊपर तैरती रहती है। उदाहरण के लिए जैसे निम्फिया और नेलुम्बो, तो ये ऐसे पादप हैं जिनकी पत्तियां जो है वो जल के ऊपर तैरती है।
At places free floating plants also appear. तो इन स्थानों के ऊपर मुक्त तैरने वाले पादप भी वहाँ पर अधिक दिखाई देते हैं, जैसे एजोला, वोल्फिया और लेमना। तो ये स्वतंत्र तैरने वाले पादप हैं। To cover the water surface, और ये जल की सतह को पूर्णतया वहाँ पर कवर कर देते हैं या आच्छादित कर देते हैं। Humus rich bottom begins to rise making water shallower. तो ह्यूमस रिच जो बॉटम होता है, यानी बॉटम या तली के अंदर जो ह्यूमस अत्यधिक मात्रा में होती है, उसके कारण ये धीरे धीरे वाटर को शैलोवर करना शुरू कर देता है, यानी वहाँ पर जल जो है कम मात्रा में होता है, धीरे धीरे होता रहता है और इसका जो तल होता है वो ऊपर की ओर उठता रहता है। फोर्थ इसकी स्टेज आती है, इसे रीड स्वैम्प स्टेज कहते हैं, यानी जड़ अनूप अवस्था। Amphibious plants grow where the water body become shallow. तो उभयचरी पादप ऐसे स्थानों पर उगते हैं जहाँ पर वाटर बॉडी जो शैलो होती है, यानी उथले हुए जल के स्थानों पर एम्फीबियस प्लांट्स उगते हैं, यानी जहाँ पर जल की मात्रा कम होती है, जैसे फ्रेगमाइट्स और टाइफा, स्क्राइपस और सेजिटेरिया। तो ये इस प्रकार के एम्फीबियस या उभयचरी पादप होते हैं। The plants of swamp stage transpire huge quantity of water. तो इस स्वैम्प स्टेज का यानी जड़ अनूप अवस्था के जो पादप होते हैं, ये अत्यधिक मात्रा में वाष्पोत्सर्जन करते हैं और वहाँ का जो जल होता है उसको कम करते हैं। They also produce abundant organic matter. इन पादपों के द्वारा अत्यधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थों का भी निर्माण किया जाता है। Their twisted growth accumulates silt. तो इनकी जो ट्विस्टेड ग्रोथ या ट्विस्टेड वृद्धि होती है, ये सिल्ट या गाद के अंदर जो है वृद्धि करती है। फिफ्थ स्टेज आती है, इसे सैज या मार्श मीडो स्टेज कहते हैं, यानी कच्च स्वातल अवस्था या इसे कहते हैं घास स्थली। On newly built up shores, यानी नए बने हुए किनारों पर सीरेक्स इसे सैज कहते हैं, जंकस, साइपेरस और सम ग्रासेज, तो ये कुछ घासें हैं जो उसके किनारों पर उगती हैं और कुछ हर्ब्स जो है वहाँ पर उगती है, जिसे थेमेडा, कैल्था और पॉलीगोनम। तो इस प्रकार की हर्ब्स भी वहाँ पर grows rapidly and lower the water table. तो वहाँ पर अधिक तेज़ी से इस प्रकार की घास तथा दूसरे प्लांट्स उगते हैं और वहाँ पर उस वाटर टेबल को नीचे करते हैं, यानी जल के स्तर को कम करते हैं। द प्लांट्स ट्रांसपायर रैपिडली, तो वहाँ पर जो उपस्थित प्लांट्स हैं ये तेज़ी से वाष्पोत्सर्जन करते हैं एंड एड अबंडेंट ह्यूमस, और ये अत्यधिक मात्रा के अंदर ह्यूमस को वहाँ पर ऐड करते हैं। Therefore soil is build up to invite next stage. तो इसलिए वहाँ पर जो मिट्टी होती है वो इस प्रकार से बन जाती है कि जो अगली अवस्था आती है वो वहाँ पर आसानी से स्थापित हो सकती है। सिक्स्थ स्टेज आती है इसमें, इसे कहते हैं वुडलैंड स्टेज या काष्ठीय अवस्था। राइजोम बियरिंग श्रब्स यानी ऐसी शर्ब या शुप या झाड़ियाँ जिनमें राइजोम्स होते हैं, एंड स्मॉल ट्रीज यानी छोटे पेड़, capable of tolerating excessive light. ये इनमें क्षमता होती है कि ये अत्यधिक लाइट या प्रकाश को टॉलरेट कर सकते हैं या सहन कर सकते हैं। एंड वाटर लॉग्ड कंडीशंस यानी जलाक्रांत जो स्थिति होती है उसको भी ये टॉलरेट कर सकते हैं। Appear on the edges of sedge और मार्श मिडो। तो ये जो इस प्रकार की अवस्थाएँ स्थितियाँ हैं ये दिखाई देती है मार्श मिडो के एजेज या किनारों के ऊपर। जैसे उदाहरण है इस प्रकार के पेड़ों का, जैसे कॉर्नस, सिपेलेंथस, पॉपुलस और एलनस। तो इस प्रकार के पेड़ जो है वो अधिक लाइट तथा जलाक्रांत कंडीशन को सहन कर सकते हैं। The shrubs shade away the plants of sedge meadow stage. तो ये जो श्रब्स होती हैं या छुप या झाड़ियाँ होती है ये सेज मीडो स्टेज वाली यानी जड़ अनूप अवस्था के जो प्लांट्स होते हैं उनको वहाँ से हटा देते हैं। They invite invasion by trees capable of bearing bright sunlight and water logging. तो ये वहाँ पर इस प्रकार के ट्रीज़ को उगने के लिए एक फेवरेबल कंडीशन देते हैं जो कैपेबल होते हैं तेज़ सनलाइट को सहन करने वाले पादप और दूसरे होते हैं वाटर लॉगिंग को सहन करने वाले पादप यानी जलाक्रांति को सहन कर सकते हैं, जैसे पॉपुलस जिसे कॉटन वुड कहा जाता है या एलनस यानी एल्डर। तो इस प्रकार के वहाँ पर ट्रीज जो है वो आते हैं। The plants of woodland stage lower the water level by their transpiration. तो वुडलैंड स्टेज के जितने भी प्लांट्स होते हैं ये जल स्तर को नीचे करते हैं अत्यधिक तेज़ी से और ये ट्रांसपीरेशन या वाष्पोत्सर्जन के द्वारा करते हैं। They also built up more soil और ये अत्यधिक सॉइल या मिट्टी का भी निर्माण करते हैं। Shade loving plants come to grow below them. अब जो छाया प्रिय पादप होते हैं वो इस प्रकार के बड़े जो पेड़ हैं जैसे कॉटनवुड और एल्डर, तो इनके नीचे जो है इनकी छाया में पेड़ जो है शेड लविंग प्लांट्स वहाँ पर उगते हैं।
नेक्स्ट आती है लास्ट स्टेज इसकी, इसे क्लाइमेक्स फॉरेस्ट या चरम वन अवस्था कहते हैं। New trees, shrubs and herbs appear which are in perfect synchronization with the climate of that area. तो वहाँ पर नए पेड़, श्रब्स या झाड़ियाँ और हर्ब्स आते हैं जो कि परफेक्ट सिंक्रोनाइजेशन में होते हैं, यानी इनका जो सामंजस्य है वो एकदम सही होता है वहाँ की जलवायु के साथ में जो कि उस क्षेत्र के अंदर पाई जाती है। तो यहाँ पर लास्ट में जो क्लाइमेक्स फॉरेस्ट आता है इसमें सभी ट्रीज, श्रब्स और हर्ब्स तीनों उपस्थित होते हैं और इनका जो सामंजस्य है वहाँ के क्लाइमेट के साथ में ये पूर्णतया सही होता है और ये बाद में स्थायी होते हैं और ये आने के बाद में दूसरे किसी भी प्रकार का अनुक्रमण जो है आगे नहीं होता है, इसलिए इसे क्लाइमैक्स फॉरेस्ट या चरम वन अवस्था कहते हैं। तो इस डायग्राम में हाइड्रोसियर के कुछ मुख्य घटनाएँ दर्शाई गई है। तो सबसे पहले एक बेयर बॉटम यानी नग्न तली वाला एक तालाब होता है जो छोटा पॉन्ड होता है। फिर उसमें कुछ पादप आते हैं यानी जल निमग्न पादप जो कि जल में पूर्णतया डूबे रहते हैं। तो इस प्रकार के सबमर्ज्ड वेजिटेशन आती है। फिर आती है इमर्ज्ड वेजिटेशन यानी कुछ जो है ये जल से बाहर निकली हुई होती है, तो आधी जल के अंदर डूबी हुई और आधी ये वेजिटेशन बाहर होती है, तो ये प्रतिस्थापित कर देते हैं सबमर्ज्ड वेजिटेशन को। इसके बाद टेम्परेरी पॉन्ड बचता है केवल थोड़ा सा, और इसके किनारों के ऊपर जो है ये दूसरे पेड़ रीड स्वैम्प स्टेज वाले आते हैं। और इसके बाद में आते हैं क्लाइमैक्स फॉरेस्ट स्टेज के अंदर। यहाँ पर पूर्णतया ये जो पॉन्ड होता है ये पूर्णतया यहाँ पर मिट्टी में तब्दील हो जाता है, तो यहाँ पर जल जो है वो कम्प्लीटली अनुपस्थित होता है और यहाँ पर बड़े पेड़ आ जाते हैं और यहाँ पर शेड लविंग प्लांट्स जो इनकी छाया में उगते हैं वो यहाँ पर आते हैं। तो ये सभी जो है अनुक्रमण है हाइड्रोसियर के, यानी जल के स्थान पर एक क्लाइमैक्स फॉरेस्ट का आना हाइड्रोसियर कहलाता है। Thank you so much. इस यूनिट का अगला टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे।